हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं गौरव और इस वीडियो में जिस प्रीमियर लीग मैच का हम प्रीव्यू करने वाले हैं वो खेला जाएगा आर्सेनल वर्सेस वुल्व्स के बीच। तो गाइस, आर्सेनल आप जानते होंगे प्रीमियर लीग का टॉप क्लब है। लास्ट सीजन ये रनर अप रहे थे, इन्होंने सेकंड स्पॉट में फिनिश किया था, लेकिन इस सीजन इनको एक टॉप कंटेंडर माना जा रहा है कई सारे एक्सपर्ट द्वारा इस बार प्रीमियर लीग टाइटल क्लिंच करने का। वहीं जो वुल्व्स है ये एक मिड टेबल की टीम है और लास्ट सीजन इन्होंने if I am not wrong fourteen place में फिनिश किया था और इस सीजन भी वुल्व्स से बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशन नहीं की जा रही है। वही एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि ये bottom half of the table में फिनिश कर सकते हैं। और वुल्व्स के दो मेन प्लेयर, एक मेन डिफेंडर किलमैन और एक मेन अटैकर जो है पेड्रो नेटो, वो क्लब छोड़ के जा चुके हैं। तो कहीं ना कहीं लास्ट सीजन से थोड़ी सी वीक अभी तक वुल्व्स दिखाई दे रही है। अब गाइस इस वाले मैच की बात की जाए, मैच आर्सेनल के होम में है। Arsenal one of the best team है प्रीमियर लीग की, इस बार टाइटल कंटेंडर भी है। तो इस मैच को जीतने के लिए आर्सेनल एक क्लियर कट फेवरेट टीम होने वाली है। तो अभी के लिए स्मॉल लीग में हम आर्सेनल को ही बैक करते हुए अपनी टीम बनाने वाले हैं। अब गाइस सबसे मेन चीज़, इस मैच की लाइनअप आने के बाद जो भी फाइनल टीम अपडेट होगी वह आपको मिलेगी हमारे Telegram Channel में। तो जो मेरे Telegram Channel का लिंक है आपको या तो मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या आपको मिल जाएगा टॉप पिन comment में, ज्वाइन कर लीजिए। अब हम आते हैं डायरेक्ट प्रोबेबल लाइनअप पे और पहले हम स्टार्ट करते हैं आर्सेनल से। तो ये फेवरेट्स हैं, अभी मैं इनके मैक्सिमम यानी कि मैं सेवन प्लेयर आर्सेनल के पिक करने वाला हूँ। तो गाइस आर्सेनल की प्रोबेबल इलेवन पे नजर डालते हैं। डेविड राया होने वाले इनके गोलकीपर, चार इनके डिफेंडर होंगे बेन वाइट, सालिबा, गेब्रियल और जिनचेंको। अब यहाँ पे एक चेंज हो सकता है जिनचेंको के प्लेस में, जो न्यू साइनिंग है इनकी कैलाफियोरी वो स्टार्ट कर सकते हैं, बट फिलहाल मैं अज्यूम कर रहा हूँ यही बैकलाइन होने वाली है। तो अभी इस मैच में बहुत अच्छा क्लीन शीट का चांस है आर्सेनल का, तो मैं मैक्सिमम डिफेंडर आर्सेनल के लेके जा रहा हूँ। अभी मैं चारों तो नहीं ले आ रहा हूँ, लेकिन मैं अभी के लिए चार में कोई तीन डिफेंडर पिक कर रहा हूँ। और जो फिलहाल मेरी टॉप थ्री चॉइस है वो है White, Saliba and Gabriel. Although Zinchenko attacking wise बहुत अच्छे हैं, डिफेंसिव वर्क भी थोड़ा बहुत कर लेते हैं, लेकिन मुझे इनके मिनट्स एश्योर नहीं। अब कालाफियोरी आ गए, टिम्बर भी हैं, तो इस वजह से मुझे ऐसा लगता है इनके मिनट्स एश्योर नहीं है, जल्दी सब होने का चांस रहता है। तो मैं अभी के लिए जिनचेंको को इग्नोर कर रहा हूँ। बाकी वाइट, सालिबा, गेब्रियल तीनों मैक्सिमम टाइम फुल 90 खेलते हैं और तीनों ही बहुत सॉलिड डिफेंडर हैं। सालिबा, गेब्रियल पासेस भी बहुत करेंगे, दोनों हेडर्स में भी गोल मार सकते हैं। जबकि जो बेन वाइट हैं वो राइट बैक पोजीशन से अटैकिंग रिटर्न्स भी देते हैं, गोल असिस्ट करने में भी केपेबल है और वो डिफेंसिव वर्क तो करते हैं। तो मैं अभी के लिए वाइट, सालिबा, गेब्रियल ले रहा हूँ। फिलहाल मैंने जिनचेंको इग्नोर किया। अगर आपको जिनचेंको लेना है देन आप सालिबा हटा के जिनचेंको के साथ जा सकते हो। अगर गाइस जिनचेंको के प्लेस में कालाफियोरी खेलते हैं फिर मैं उनको गारंटीड लूंगा, एक टॉप क्लास प्लेयर है, बोलोनिया से आए, फिर हो सकता है मैं सालिबा हटा के कालाफियोरी के साथ चले जाऊं।
डिफेंसिव मिडफील्ड में खेलेंगे थॉमस पार्टे, फिलहाल मैं इग्नोर कर रहा हूँ, इनसे बेटर ऑप्शन मिले थे। अभी मैं राइस और ओडिगार्ड दोनों को लूंगा, दोनों बिना गोल असिस्ट के अच्छे खासे पॉइंट देते हैं। इनफैक्ट ओडिगार्ड तो इनके कैप्टन भी है और रेगुलर गोल असिस्ट करते हैं लास्ट दो तीन सीजन से, मेन प्लेयर है इनके, तो ओडिगार्ड मस्ट पिक है। और राइस भी बिना गोल असिस्ट के भी अच्छे पॉइंट देते हैं और ये भी केपेबल है मिडफील्ड से कभी भी गोल असिस्ट करने में। तो मैं पार्टी तो इग्नोर कर रहा हूँ, लेकिन मैं यहाँ पे राइस और ओडिगार्ड दोनों को लेके गया हूँ। साका इनके मेन प्लेयर है, टेलिस्मैन है, टॉप स्कोरर थे लास्ट ईयर भी, पेनल्टीज में भी यही होंगे। क्लियर कट जो है इस मैच में साका कैप्टनसी ऑप्शन रहने वाले हैं, तो ये भी मस्ट पिक हैं। बाकी काय हावर्ट्स की फॉर्म भी बहुत इंप्रूव हो गई है लास्ट तीन चार महीने में, तो मैं हावर्ट्स को भी श्योरली लूंगा, ये भी गोल असिस्ट करने में केपेबल हैं। बाकी गाइस मार्टिनेली प्लेयर अच्छे हैं, बट अभी के लिए मैं यहाँ पे एक रिस्क ले रहा हूँ और मैं मार्टिनेली को इग्नोर कर रहा हूँ, क्योंकि अगर इनका गोल असिस्ट नहीं आता है जल्दी सब हो सकता है और वो उसका डिफेंस टाइट रहता है थोड़ा, मुझे लगता है एक आध दो गोल आएंगे, बहुत ज़्यादा थ्रेशिंग भी शायद वुल्स की ना हो, इस वजह से मैं यहाँ पे एक गैम्बल ले रहा हूँ। मैं अभी के लिए मार्टिनेली इग्नोर कर रहा हूँ, क्योंकि अगर गोल असिस्ट नहीं आया, इनका ऑफ डे आता है तो ये सब्सिट्यूट हो सकते हैं सेकंड हाफ में, ट्रोसार्ड या दूसरे कोई प्लेयर अंदर आ सकते हैं। इस वजह से मैं एक रिस्क लेके मार्टिनेली इग्नोर कर रहा हूँ। अगर आप श्योर है गोल असिस्ट करेंगे तो आप राइस हटा के मार्टिनेली ले सकते हो, नहीं तो आप डिफेंडर सलीबा को हटा के भी अटैकिंग सेक्शन में मार्टिनेली के साथ जा सकते हो, बट अभी मैं मार्टिनेली को इग्नोर कर रहा हूँ। तो ये आर्सेनल की इलेवन थी। फिलहाल जो मैंने यहाँ से प्लेयर्स पिक किया, तीन में डिफेंडर ले गया, वाइट, गैब्रियल एंड सलीबा। इसके अलावा मैं राइस, ओडिगार्ड, साका और काय हावर्ट्स को पिक करके गया हूँ। बाकी जो इनकी पेनल्टी है वो साका ही लेते हैं और बैकअप पेनल्टी टेकर है ओडिगार्ड। अब गाइस स्टेट कुछ थे नहीं, एक नया फ्रेश सीजन है। अब हम डायरेक्ट जो है बात कर लेते हैं अपोनेंट वुल्स की। तो गाइस वुल्स की प्रोबेबल इलेवन पे नजर डालते हैं। जोसे सा होने वाले इनके गोलकीपर, अच्छे शॉट स्टॉपर हैं। आर्सेनल इस मैच में ज़्यादा अटैक करेगी तो जो मेरे गोलकीपर है वो साई रहने वाले हैं। चार इनके डिफेंडर होंगे, मैट डॉगटी क्योंकि नेल्सन समेडो सस्पेंडेड है तो डॉगटी खेलेंगे, साथ में होंगे मॉस्क्वेरा, टोटी गोमेस और आयत नूरी। अब इनका डिफेंस बहुत ज़्यादा टॉप क्लास नजर नहीं आ रहा, बट ये जो यंग डिफेंडर है मॉस्क्वेरा, टोटी गोमेस, ये सॉलिड है वैसे। फिलहाल अगर आपको लगता है थ्रेशिंग होगी वुल्स की तो आप इनके सारे डिफेंडर स्किप भी कर सकते हो, बट अभी एक मुझे इनके डिफेंस में बहुत स्टैंड आउट प्लेयर लगता है, वह है इनका लेफ्ट बैक या लेफ्ट विंग बैक आयत नूरी, तो मैं अभी के लिए उनको ले रहा हूँ। आयत नूरी अटैकिंग वाइज भी बहुत इंप्रेसिव है, इस पोजीशन से गोल असिस्ट भी कर सकते हैं और ये डिफेंसिव भी करते हैं, तो मैं अभी के लिए आयत नूरी को ले रहा हूँ। बाकी अगर आपको लगता है थ्रेशिंग होगी तो आप इनके सारे डिफेंडर स्किप भी कर सकते हो। अब दो इनके सेंट्रल मिडफील्डर या डिफेंसिव मिडफील्डर्स होंगे, लमीना और जाओ गोमेज, और ये ही पूरा मिडफील्ड कंट्रोल करते हैं वुल्स की। तो फिलहाल मैं इन दोनों को भी लेके गया हूँ। लमीना तो बहुत ज़्यादा डिफेंसिव भी करते हैं, गोल असिस्ट करने में भी केपेबल है, और जाओ गोमेज भी कांटे टाइप है, काइंड ऑफ फील्ड में आपको हर जगह दिखेंगे, हार्ड वर्किंग प्लेयर है, डिफेंसिव वर्क भी करते हैं और ये भी रेगुलर गोल असिस्ट, रेगुलर नहीं रैंडम गोल असिस्ट करने में केपेबल है। तो फिलहाल मैं लमीना और जाओ गोमेज ले गया। I think लमीना तो मस्ट पिक हो जाता है, लेकिन जाओ गोमेज वाले प्लेस में आप चाहे तो पाब्लो सराबिया, हुआंग ही चैन में भी किसी को ले सकते हो, बट अभी के लिए मैं जाओ गोमेज को भी ले गया। सराबिया ऐसा हो सकता है कुनिया यहाँ पे स्टार्ट नहीं करने वाले, इंजरी से कमबैक कर रहे हैं, उनके एब्सेंस में पेनल्टी ले ले, प्लेयर अच्छे हैं, क्रिएटिव हैं, तो आप चाहे तो जाओ गोमेज के प्लेस में सेफ जाना है तो सराबिया ले सकते हो, बट अभी मैं ड्रॉप कर रहा हूँ क्योंकि मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ आर्सेनल क्लीन शीट रख लेगी और सराबिया अगर ऑफ डे जाता है तो ये भी जल्दी सब हो सकते हैं, इस वजह से अभी मैं सराबिया को इग्नोर कर रहा हूँ। Player Hwang In Chang world class है मेरे अकॉर्डिंग, बहुत पेसी, बहुत स्किलफुल है, काउंटर में थ्रेटनिंग हो सकते हैं, लास्ट सीजन के इनके जॉइंट टॉप स्कोरर भी थे, बट अभी वही है रीज़न मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ आर्सेनल क्लीन शीट रखेगी, तो मैं हुआंग ही चैन को भी इग्नोर कर रहा हूँ। सेम विद जो इनकी न्यू साइनिंग है स्ट्रिगल लासन, ये सेल्टा वीगो से आए हैं ललीगा से, बट मैं इनको भी इग्नोर कर रहा हूँ और मैं एक रोड्रिगो गोमेज करके प्लेयर है उनको भी इग्नोर कर रहा हूँ। अब गाइस जो एक तो जाओ गोमेज है, दूसरे जो आर गोमेज है रोड्रिगो गोमेज, ये भी इनकी न्यू साइनिंग है, न्यू साइनिंग है, पोर्टुगीज लीग से आए, अच्छा प्लेयर है, डिफेंसिव वर्क भी कर सकता है और अटैकिंग वाइज भी अच्छा है, काइंड ऑफ विंग बैक वाले रोल में खेल सकता है। तो आपको पॉइंट लेना है जाओ गोमेज के प्लेस में रोड्रिगो गोमेज पे ले सकते हो, सेफ जाना है तो पाब्लो सराबिया या हुआंग ही चैन के साथ जा सकते हो, बट अभी मैं इन सारे ही अटैकर को वुल्स के इग्नोर कर रहा हूँ। तो ये वुल्स की इलेवन थी। फिलहाल जो मैंने यहाँ से प्लेयर्स पिक किया, मैं इनके गोलकीपर ले गया होसे सा, डिफेंस से मैं आयत नूरी, इसके अलावा मैं दोनों मिडफील्डर लमीना और जाओ गोमेज को लेके गया हूँ। अब इनकी पेनल्टी जो है वो कुनिया लेते थे, लेकिन वो मोस्ट प्रोबेबली स्टार्ट नहीं करेंगे, तो उनके एब्सेंस में सराबिया हुआंगी चैन में इनकी कोई एक पेनल्टी ले सकता है। बाकी गाइस इनके स्टेट थे नहीं। अब मैं डायरेक्ट अपनी इस मैच की prediction में आ जाता हूँ। उससे पहले मैं आपको एक चीज़ कहना चाहूँगा, अगर आपने अभी तक मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया उसे ज़रूर कर लीजिए। ऐसी football related videos, fantasy previews मैं अब रेगुलर पोस्ट करने वाला हूँ। न्यू सीजन स्टार्ट हो चुका है, तो आप चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। अब आ जाते हैं मेरी इस मैच की prediction में, तो मैं एक two nil clear cut Arsenal victory के साथ जा रहा हूँ। तो अभी ये मेरी डेमो रफ टीम है। गोलकीपर मैंने साल ये वुल्स से, तीन में आर्सेनल के डिफेंडर ले गया Saliba, Gabriel and Ben White. एक मैं वुल्स का डिफेंडर ले गया हूँ आयत नूरी। मिडफील्ड में मैंने लमीना और जाओ गोमेज लिए वुल्स से, और यहाँ से मैंने पिक किया आर्सेनल से राइस, साका एंड ओडिगार्ड, और अटैकिंग सेक्शन में मैंने काय हावर्ट्स को पिक किया है। अब गाइस यहाँ पे चेंजेस क्या क्या हो सकते हैं। पहला चेंज, अगर आपको मार्टिनेली लेना है, आप श्योर हैं वो गोल असिस्ट करेंगे, या तो आप मिडफील्ड में डेक्लन राइस हटा के मार्टिनेली ले सकते हो, नहीं तो आप डिफेंस में विलियम सालिबा के प्लेस में मार्टिनेली के साथ जा सकते हो। एक ये चेंज हो सकता है। दूसरा, जाओ गोमेज के प्लेस में सेफ जाना है तो पाब्लो सराबिया, रिस्क लेना है तो एक और प्लेयर है रोड्रिगो गोमेज करके न्यू साइनिंग अगर वो स्टार्ट करा उन पे पॉइंट ले सकते हो, बट अभी मैं लमीना और जाओ गोमेज दोनों को ही लेके जा रहा हूँ।
बाकी गाइस मैं बहुत ज़्यादा और चेंजेस एक्सपेक्ट नहीं कर रहा हूँ इस टीम में। फिलहाल कैप्टनसी जो है मैंने साका को ही दी है, क्लियर कट ऑप्शन है। वीसी मैंने ओडिगार्ड को किया है, आप चाहे तो ओडिगार्ड के प्लेस में अगर आपको लगता है हावर्ट्स का गोल असिस्ट आएगा आप उनको भी अपना वीसी कर सकते हो। तो अभी ये मेरी डेमो रफ टीम थी, अपडेटेड जो भी फाइनल टीम होगी वो आपको मिलेगी हमारे Telegram Channel में। तो Telegram Channel का लिंक आपको या तो मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या आपको मिल जाएगा टॉप पिन comment में, ज्वाइन कर लीजिए।